प्रिय विद्यार्थियों, प्रस्तुत है मानव नेत्र की संरचना। मानव नेत्र प्रकृति के द्वारा प्रदान किया गया शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है। इसकी सहायता से हम किसी वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। इसकी रचना लगभग गोलाकार होती है, जो तीन परतों की बनी होती है। सबसे ऊपर की परत दृढ़ पटल, बीच की परत रक्तक पटल, सबसे अंदर की परत जो होती है श्वेत पटल। नेत्र का बाहरी भाग कुछ उभरा हुआ होता है। इस उभरे हुए भाग को कार्निया कहते हैं। कार्निया के ठीक पीछे एक रंगीन अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा लगा होता है। इस पर्दे को आइरिस कहते हैं। दोनों आइरिस के बीच में ये लेंस लगा होता है, उत्तल लेंस। लेंस के बीच में एक पुतली रहती है जिसको नेत्र तारा बोलते हैं। लेंस के ठीक पीछे श्वेत पटल पर एक पर्दा लगा होता है। इस पर्दे को रेटिना कहते हैं और मानव नेत्र में जो प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना पर बनता है। तो दृष्ट पटल, दृढ़ पटल, रक्तक पटल, श्वेत पटल तीनों मिलकर के दृष्टि नाड़ियां बनाती हैं और यहाँ एक छोटा सा गर्त बनाती हैं, गड्ढा, जिसे अंत बिंदु कहते हैं। और दृष्टि नाड़ियां देखे गए दृश्य की सूचना मस्तिष्क तक देती हैं। अब यहाँ पर जो है कार्निया और लेंस के बीच में एक द्रव भरा होता है। इस द्रव को जलीय द्रव कहते हैं, जबकि शेष भाग में भरे हुए द्रव को काचाभ द्रव कहते हैं। अब आइए देखते हैं प्रतिबिंब कैसे बनता है। किसी बिंदु से चलने वाली प्रकाश की किरणें सर्वप्रथम कार्निया पर पड़ती हैं। कार्निया से होते हुए ये प्रकाश की किरणें जलीय द्रव पर पड़ती हैं। जलीय द्रव से होते हुए ये लेंस पर टकराती हैं। लेंस से अपवर्तित होकर ये किरणें काचाभ द्रव द्वारा होती हुई रेटिना पर पड़ती हैं और इसी रेटिना पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। यद्यपि यह प्रतिबिंब उल्टा होता है, परंतु मस्तिष्क अपने अनुभव के आधार पर इस उल्टे प्रतिबिंब को सीधा समझता है। यह है मानव नेत्र की संपूर्ण संरचना। धन्यवाद।